नमस्कार भाईयो आज हम पतले लड़कों के बारे में बात करेंगे जो ताभी पतले दुबले महसूस करते हैं महसूस क्या होते ही हैं जिने देखकर और लोग उनकी मजागादी भी बनाते हैं तो इसके कुछ कारण भी है जिनकी बज़े से ये संभव है कि आप पतले दुबले रह सकते हैं तो आप किस तरह से अपने सरीर को स्वस्थ मोटा बाइस फूर्तिदार बना सकते हैं इसकी कई कारणा हैं इनमें कुछ मोटे कारणों को मैं आपको बता बता स्वस्थ रहने के लिए कुछ आपस्तर कारण है जिनके बारे में बात करने जा रहा हूं बाजार के खाद पजार्त हैं तरह तरह के आपको मिलते हैं बाजार में खटाई हिउक्ट और अधिक बसा युक्ट ऐसे पजार देते। चाउमीन हैं बर्गर है, मोमो आदी, तमाम तले भूने तरह तरह के खाद बदार्त आपको मिलते हैं बदार में और जिने आप बड़े चाव से ही खाते हैं, जो आपके सरीर को नुक्सान ही नहीं देते, बलके आपके पाचन तंत्र को बहुत ही कमजोर कर देते हैं, जिससे सरीर में, जिससे काफी पाचन के लिए हमें काफी बड़ा फर्क पड़ जाता है, और पाचन सकती बिलकुल छीर्ण हो जाती है, जिससे हमारा सरीर, जिसके कारण हमारे सरीर पर बुरा प्रभाब पड़ता है, हम पतले दुबले बाकमजोर असाहा महसूस करने लगते हैं जिसकी वज़े से हम अपने लिए बहुत ही ऐसा अनुभव करने लगते हैं कि हम किसी के पास बैठने लाइक नहीं है या फिर हमसे जो अच्छे सरीर वाले बेती हैं वो हमारी मजाक तरह तरह से मजाक बनाया करते हैं और जिसके बहुत ही इर्षा होती है तता हमारा मन किसी कालिय में भी नहीं लगता है और तता थोड़ा सा भी परसरम करने पर बहुत ठकान का अनुभव करते हैं तो निम्न बातें आप दिहान में रख लें प्रति दिन, सुबह, उठकर, दौड लगाएं, योगा ब्यास करें, तता अन्य प्रकार की व्यायाम भी करने चाहिए और सोने से पहले, आप जब साम को सोने जा रहे हों, तो उससे पहले पहरों को धोकर सोबें जिते आपको परियाप नीद मिलेगी, और आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी यो भरपूर नीद आएगी तचा प्रोटीन युक्त फनों का प्रियोग करें और हरी पत्तेदार सब्जी सब्जियों का प्रियोग करें प्रोटीन युक्त दानों का प्रियोग करें उनके उन सब के बाद भी अगर इन सब क्रिया करने के बाद भी अगर आप अपने को स्वस्त अनुबब नहीं कर रहे ह तो फिर इसमें हमारे होमियोपेथिक में एक दवा आती है होमियोपेथिक में जो दवा है अलफालफा सुपर्टानिक के नाम से जानी जाती है जिसको मैं आपको दिखाने भी जा रहा हूं हूं ये दवा है ये बहुत ही अत्ती दवा है आपके स्वास्त के लिए और बहुत ह